नमस्कार दोस्तों, तो हम सीख रहे हैं Animate CC और Animate CC में हम टूल्स के बारे में देख रहे हैं। तो चलिए हम आगे का टूल देखते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा यहाँ पे जो है 3D rotation tool, 3D transform tool, brush tool और यहाँ पे एक है Pencil Tool. इस चारों टूल के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से देखेंगे, तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि अगर आपके पास ये चार टूल जो है अगर यहाँ पे शो नहीं कर रहा होगा तो आप यहाँ पे देखिए नीचे जो है तीन डॉट यहाँ पे दिया हुआ है, इस डॉट पे अगर क्लिक करते हैं तो आपके पास ये डायलॉग बॉक्स खुल कर आता है और यहाँ पे ये टूल जो है दिया हुआ रहता है। अभी मैं जैसे मान लीजिए मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इसको क्लोज करते हैं यहाँ से और विंडो में जाके हम क्या करते हैं रीसेट कर देते हैं। यहाँ पे रीसेट करते हैं। रीसेट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ से जो टूल था वो गायब हो गया यहाँ पे। और ये अगर तीन डॉट क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे ये चार टूल यहाँ पे दिया हुआ है, जिसके अंदर की रोटेशन टूल है, 3D Rotation और 3D transform tool है और यहाँ पे देखिए Paint Brush Tool है और यहाँ पे Pencil Tool है। तो हम इसको क्या करते हैं, यहाँ से ड्रैग करके जहाँ भी आपको रखना चाहते हैं, ज़रूरी नहीं होता यहाँ पे रखें, जहाँ पे भी रखना चाहते हैं वहाँ पे आप इसको रख सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे रख देता हूँ इसको उठा के, इसको उठा के मैं यहाँ पे रख देता हूँ, इसको उठा के मैं यहाँ पर और इसको उठा के मैं यहाँ पर। मैंने इस चारों टूल को उठा के रख दिए हैं। उसके बाद मैं जो है यहाँ से इसको क्लोज कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो है ये चार टूल शो हो रहा है। हम तो पहले जो है इसको देखेंगे 3D Rotation Tool को। इसका शॉर्टकट कमांड शिफ्ट डब्लू होता है। अगर आप शिफ्ट और डब्लू प्रेस करते हैं ये रोटेशन टूल जो है सेलेक्ट हो जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे जो है 3D transform tool, इसका शॉर्टकट कमांड जी होता है। अगर जी प्रेस करते हैं देखिए शॉर्टकट कमांड जो है जी प्रेस करने पे ये 3D transform tool select होता है और शिफ्ट डब्लू प्रेस करने से 3D Rotation Tool select होता है।
अगर आप भी चाहते हैं इस टाइप का कार्टून बनाना तो आप मेरे यूडमी पे जो है चार कोर्स अपलोड किया हूं, उसको आप इनरोल कर सकते हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं Animate CC का है। Animate CC में जो है विजुअल इफेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, उसके बाद देखते हैं तो कार्टून एनिमेटर 4 का है। उसके बाद जो है इलस्ट्रेटर है, जिसमें कि आप कोई भी बैकग्राउंड या कार्टून को क्रिएट कर सकते हैं। और इस चारों का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पे कि कूपन कोड भी दिया हुआ है, उसको आप अप्लाई कर सकते हैं।
तो हम बात करते हैं कि इसको हम कैसे यूज करेंगे। बेसिकली क्या होता है कि 3D ट्रांसफॉर्म और 3D Rotation Tool जो है कोई भी बैकग्राउंड जो 3D लुक में कोई भी शेप को क्रिएट करना होता है उसके लिए यूज किया जाता है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं एक सिंपल के तौर पे समझाता हूँ आपको कैसे यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए हम एक बॉक्स लेते हैं यहाँ पर, और इसको हम डबल क्लिक करते हैं। यहाँ से इसका कलर चेंज कर सकते हैं। हम पीछे ऑलरेडी इस पर डिस्कस कर चुके हैं, अगर नहीं देखें तो प्लीज़ पीछे के वीडियो जाकर देखें। हर एक पार्ट जो है यहाँ पे लिंक होता है, अगर पीछे नहीं देखें तो आपको आगे समझने में प्रॉब्लम होती है। तो हम इस पर डबल क्लिक करते हैं और F8 करके इसको मैं क्या करूँगा, ये सिंबल में कन्वर्ट करूँगा। लेकिन क्या होता है, हम अभी तक देख रहे थे ग्राफिक का यूज, लेकिन हम क्या करते हैं, जब आप 3D का यूज करते हैं, 3D Rotation या 3D ट्रांसफॉर्म टूल, इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे हमको मूवी क्लिप करना होता है। तो हम इसको मूवी क्लिप करते हैं, तभी हम इस पे 3D ट्रांसफॉर्म या 3D Rotation Tool अप्लाई कर सकते हैं। हम इसको ओके प्रेस करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम जो है इसको कलर यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको हम सेलेक्ट करते हैं, शिफ्ट डब्लू प्रेस करते हैं, तो यहाँ से 3D Rotation Tool सेलेक्ट हो जाता है। और आप देखिए इस पे जो है एक सर्कल आपको आ गया है और यहाँ पे 4 पॉइंट दिखा रहा है। अभी मैं क्या करता हूँ, एक और यहाँ पे सर्कल है, ये आपको ब्लू कलर का सर्कल है इसलिए यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा। तो हम क्या करते हैं, इस सिंबल में जो है कलर चेंज करते हैं। जैसे मान लीजिए इसका कलर मैं क्या करता हूँ, ब्लैक कर देता हूँ, जो कि आपको सही से दिखाई दे। हम वापस जाते हैं और शिफ्ट डब्लू प्रेस करते हैं। देखिए अब देखिए आपको एक ब्लू कलर का जो है एक सर्कल और दिखाई दे रहा है और बाहर एक ऑरेंज कलर का सर्कल और दो डॉट, एक ग्रीन और रेड। इसी चारों की मदद से आप इसको जो है 3D ट्रांसफॉर्म जो रोटेशन टूल है उसको यूज कर सकते हैं। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। हम सबसे बाहर वाला को हम सेलेक्ट करते हैं और आप देखिए कुछ इस टाइप से इसमें रोटेशन आप जो है करा सकते हैं। कोई भी जैसे फर्श बनाना हो या किसी चीज़ को रोटेशन करना हो उसके लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। अब देखिए इस टाइप से, तो इसको यूज करने के लिए आपको माउस का कर्सर जो है बहुत ही अच्छे से मूव करना पड़ेगा, अदरवाइज इसका शेप आपको पता नहीं लगेगा कि क्या हो रहा है। हम अभी क्या करते हैं, कंट्रोल जेड करते हैं, यहाँ से कंट्रोल जेड किए और यहाँ से मैं एक क्या करता हूँ, ऑल्ट कंट्रोल और ड्रैग करते हैं, दो क्रिएट कर दिए हैं, कॉपी हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, इस पर अप्लाई करते हैं। हम क्या करते हैं, शिफ्ट डब्लू प्रेस करते हैं। ये बाहर वाले जो है थोड़ा सा भी अगर रोटेट करते हैं, देखिए कुछ इस टाइप से रोटेट होता है। तो इसको अपने तरीके से ही जितना आपको चाहिए उतना ही रोटेट करें, अदरवाइज ये आपको जो है ज़्यादा समझ में नहीं आएगा क्या हो गया है। अब हम कंट्रोल जेड करते हैं। अभी देखिए उसके बाद जो अंदर वाला जो ब्लू पार्ट है उसको आप कुछ इस टाइप से रोटेट कर सकते। देखिए इस टाइप से आप इसको रोटेट करना हो तो रोटेट कर सकते एक ही एक्सिस पे।
और ये वाला क्या है, ये आपको चारों एक्सिस में रोटेट होगा, देखिए इस टाइप से। तो ये दोनों जो है सर्कल जो दिया हुआ उसका यूज करते हैं। हम कंट्रोल जेड कर देते हैं। और उसके बाद देखिए जो एक रेड कलर है और एक ग्रीन कलर है, अगर इसको हम पकड़ते हैं, देखिए कुछ इस टाइप से इसको रोटेट कर सकते हैं। देखिए चारों साइड से जो है आप इसको रोटेट कर सकते हैं एक थ्री डी लुक में। आप देख सकते हैं जो थ्री डी लुक बनाना हो आप देखिए इसको अगर हम यहाँ कर देते हैं तो देखिए कुछ इस टाइप से हो गया। तो इस टाइप से जो है इसको यूज करते हैं। हम अभी कंट्रोल जेड कर देते हैं इसको। उसके बाद अगर रेड वाले को पकड़ते हैं तो रेड वाला क्या करेगा, इस टाइप से रोटेट होगा। रेड वाला मान लीजिए मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ रेड वाला ऐसे रोटेट होगा और जो ग्रीन वाला था वो ऐसे रोटेट होगा। तो हम इसको कंट्रोल डब्लू प्रेस करते हैं और देखिए इसको पकड़ते हैं, देखिए कुछ इस टाइप से रोटेट हो रहा है, आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से। तो इस टाइप से जो है ये रोटेशन टूल वर्क करता है। और कोई भी जैसे बैकग्राउंड बनाना हो, जैसे मान लो फर्श क्रिएट करना, तो आप देखिए इसको क्लिक करें इसको, और आप जो है हम इसको पकड़ लेते हैं, इसको इस टाइप से जो है फर्श हमारा क्रिएट हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसको हम बाहर लेकर आते हैं और इसको देखिए जब भी आप नीचे ऊपर करेंगे, क्योंकि ये जो अभी जो है थ्री डी शेप बन चुका है, देखिए कुछ इस टाइप से हमारा जो है ऊपर ले जाइएगा तो ये ऊपर की ओर जाते जाएगा और नीचे लेकर आइएगा तो देखिए ये एक जो है फर्श के तौर पर यूज हो गया है। देखिए कुछ इस टाइप से आप देखिए जैसे लगता है एक जो है धीरे धीरे जाके नीचे कम हो गया, लेकिन ये जो है साइज उतना ही है, जितना आप अंदर जाइएगा उतना ही वो बढ़ते जाएगा। अब देखिए उसके बाद हम अगर बात करते हैं यहाँ पे, इसको हम इसको यहाँ पे रखते हैं, इसको मैं यहाँ पे देखिए कर देता हूँ, एक जो है शेप क्रिएट हो जाएगा थ्री डी लुक में, देखिए कुछ इस टाइप से। अब हम बात करते हैं यहाँ पे थ्री डी ट्रांसफॉर्म टूल। तो ट्रांसफॉर्म टूल का बेसिकली काम होता है किसी भी जो शेप है उसको ट्रांसफॉर्म करना, यहाँ से लेके यहाँ जाना। तो इसमें कोई चीज़ नहीं होता, इसको आप पकड़ के इधर कर सकते हैं, इसी टाइप से इसको पकड़ के इधर कर सकते हैं, और इसको आप बीच में पकड़ते हैं तो आप इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। मतलब जूम इन नहीं हो रहा, ये जो है स्पेस आगे आ रहा है और ये पीछे जा रहा है, जितना भी पीछे करना चाहते हैं, क्योंकि ये थ्री डी है, थ्री डी है तो ये चारों साइड जो है आप इसको मूव करा सकते हैं कुछ इस टाइप से भी, और इसको आप बीच में पकड़ते हैं तो इसको बड़ा छोटा कुछ इस टाइप से कर सकते हैं। माउस को ड्रैग करके हम ऊपर नीचे कर रहे हैं।
तो इस टाइप से होता है। अब हम इसमें बात करते हैं कि इसका जो एनिमेशन हम कैसे लगाते हैं वो हम बात करते हैं। तो देखिए क्या होता है कि इसको हम एनिमेशन लगाते हैं तो बेसिकली क्या होता है, ये हमारा जो है मूवी क्लिप है। तो मूवी क्लिप में हम इसको क्या करते हैं, दो शेप बनाते हैं। एक मैं इसको ऊपर थोड़ा सा कर लेता हूँ, कॉपी करते हैं, यहाँ से कट कर लेते हैं, एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं, कंट्रोल शिफ्ट वी कर देते हैं, सेम जगह पे प्लेस हो जाएगा। और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, चालीस फ्रेम पे हम एफ सिक्स लगाते हैं। अब बेसिकली क्या है, इसमें अगर हम राइट बटन क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखिए हम आगे पढ़ेंगे क्लासिक ट्विन, क्रिएट शेप और यहाँ पे क्रिएट शेप ट्विन। इसमें क्या होता है, क्रिएट मोशन ट्विन लगाया जाता है, क्योंकि क्लासिक ट्विन इस पर वर्क नहीं करता, तो इस पर हम जो है मोशन ट्विन लगाते हैं। देखिए ये अनहाइड ऑलरेडी हो गया है, हम इस पर मोशन ट्विन अप्लाई करते हैं, इस पर भी हम मोशन ट्विन अप्लाई करते हैं। अभी देखिए हम क्या करेंगे, इसको जो है थोड़ा सा छोटा करते हैं और इसको मैं चाहूँ तो इसको मैं इस तरफ से इसको रोटेशन लेता हूँ और इसको मैं इस टाइप से पीछे की ओर कर देता हूँ और इस वाले को भी मैं पीछे की ओर कर देता हूँ इस टाइप से, और इसको मैं थोड़ा सा यहाँ करता हूँ, नीचे कर देता हूँ यहाँ। अभी देखिए इसमें जो है इस टाइप से एकदम से कट हो रहा, तो मतलब क्या है कि हम इसको भी यहाँ से राइट बटन क्लिक करते हैं, मोशन ट्विन लगाएंगे, इसको भी हम मोशन ट्विन लगाएंगे। अभी देखिए धीरे धीरे होगा, इस टाइप से हो गया है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, एफ सिक्स लगाते हैं, यहाँ पे भी एफ सिक्स लगाते हैं और इसको मैं क्या करूँगा, ऊपर की ओर करता हूँ। अभी देखिए कुछ इस टाइप से हो गया है और इसको भी हम चाहें तो उसको ऊपर की ओर कर देते हैं और इसको मैं थोड़ा सा और नीचे कर देता हूँ। अभी देखिए हमारा जो है कुछ इस टाइप से जो है क्रिएट हो गया मोशन, और इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। इस टाइप से रिमूव हो गया, मोशन हो गया इसमें क्रिएट। और उसके बाद हम अगर मान लीजिए मैं थोड़ा सा और यहाँ तक एफ फाइव लगाता हूँ और इसमें जाते हैं एफ सिक्स लगाते हैं, इसमें एफ सिक्स लगाते हैं और इस वाले को मैं चाहता हूँ क्या रोटेशन हो जाए, तो मैं इसको क्या करूँगा, इस टाइप से रोटेशन कर देता हूँ। ज़्यादा हो गया तो मैं थोड़ा कम करता हूँ इस टाइप से। देखिए इस टाइप से रोटेशन हो गया। और इस वाले को मैं क्या चाहता हूँ, थोड़ा सा इस तरफ रोटेशन हो जाए और इसको मैं चाहता हूँ इस टाइप से रोटेशन हो जाए। अभी देखिए हमारा रोटेशन कुछ इस टाइप से हो गया। अभी मैं ऑन करके दिखाता हूँ, देखिए कुछ इस टाइप जो है बिल्कुल स्मूथ एनिमेशन हो गया इसमें, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिल जाता है कि ये जो लाइन है यहाँ पे अगर हम इसको सेलेक्ट करते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं, आपके पास एक जो है लाइन मिल जाता है। देखिए एक लाइन मिल गया है। इस लाइन को भी आप जो है कुछ इस टाइप से एनिमेशन करा सकते हैं। इसको अगर आप छोटा बड़ा करना चाहते हैं इसी के थ्रू जो है आप इसको एनिमेशन भी हो जाएगा। आप देखिए क्लिक करते हैं, देखिए तो इस टाइप से दोस्तों यहाँ पे जो है 3D Rotation Tool और 3D ट्रांसफॉर्म टूल जो दिया हुआ है उसको हम यूज करते हैं। तो हम इसको अभी यहाँ से हटाते हैं और यहाँ से मैं एक न्यू लेयर क्रिएट करता हूँ। इस दोनों लेयर को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से फ्रेम भी डिलीट कर दिया। हम बात करते हैं अब नीचे जो है एक यहाँ पे दिया हुआ है Paint Brush Tool. जैसे ब्रश नाम है तो मतलब है कोई भी चीज़ को ब्रश करने की ज़रूरत पड़ता है, लेकिन क्या होता है ये थोड़ा सा यहाँ पे Animate CC में डिफरेंट दिया हुआ। जैसे मान लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है क्लासिक ब्रश। क्लासिक ब्रश जब हम लेते हैं, इसको मैं बढ़ा देता हूँ, देखिए कुछ इस टाइप से हम इसको ब्रश करते हैं। तो ये क्या हुआ, हम यहाँ पे कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, एक मैं और लेता हूँ यहाँ पे और इसको कुछ इस टाइप से सेलेक्ट करते हैं। अभी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। देखिए कुछ इस टाइप से लिए और मैं यहाँ से लेता हूँ Paint Brush Tool, जिसका शॉर्टकट कमांड वाई होता है। अगर वाई प्रेस करते हैं तो पेंट जो Paint Brush Tool है वो सेलेक्ट हो जाता है और इसको भी मैं सेम तरीके का ऐसे बनाता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा मोटा कर देता हूँ और कलर मैं सेम रखता हूँ। देखिए कुछ इस टाइप का, थोड़ा सा और मोटा कर देता हूँ और कलर थोड़ा सा ग्रीन रखते हैं मैं इसमें। देखिए इस टाइप का हमने दोनों जो है ब्रश टूल के लिए बनाए हैं। एक क्लासिक ब्रश टूल का यूज किए ऊपर वाले में और नीचे वाले में जो है Paint Brush Tool का। दोनों में डिफरेंट क्या है, देखिए दोनों का यहाँ पे अगर देखते हैं तो पेन से जो प्रेस सेंसिटिव दिया हुआ है, जो कि आप अगर स्केच पैड यूज करते हैं तो वो यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, स्मूथनेस है, लिंक है और कोई ख़ास ऑप्शन नहीं दिया, कलर दिया हुआ है। यहाँ पे भी कुछ लाइन का सिर्फ दिया हुआ, कैसा लाइन चाहिए, बाकी इसमें कुछ है नहीं। तो इसमें बेसिकली होता क्या है, देखिए ये जब यूज करते हैं ये एक शेप है, देखिए इसमें शेप है, आप देख सकते हैं इसमें कुछ मॉडिफिकेशन आप नहीं कर पाएंगे। बेसिकली ए प्रेस करके जो है इसमें मॉडिफाई करते हैं। देखिए इतना पॉइंट हो गया, तो इसको आप मॉडिफाई करना बहुत ही डिफिकल्ट होता है। लेकिन क्या हुआ, अगर आप यहाँ से वाई प्रेस करते हैं और पेंट ब्रश सेलेक्ट करते हैं तो पेंट ब्रश क्या होता है, ये एक लाइन है, आप इसको आराम से जो है मॉडिफाई कुछ इस टाइप से कर सकते हैं जैसा भी आपको चाहिए होगा।
ये एक तरह का लाइन है, आप देख सकते हैं बिल्कुल लाइन की तरह यूज होता है। तो बस दोनों में इतना ही डिफरेंट होता है Paint Brush Tool और क्लासिक ब्रश टूल में। तो क्लासिक ब्रश टूल बेसिकली क्या होता है कि शेप क्रिएट करता है और Paint Brush Tool जो है यहाँ पे जो दिया हुआ है ये लाइन क्रिएट करता है। बस इतना ही डिफरेंट होता है। आप लाइन को यहाँ से बना सकते हैं Paint Brush Tool की मदद से। तो ये था Paint Brush Tool. हम बात करते हैं नीचे दिया हुआ है पेंसिल, जो दिया हुआ Pencil Tool, इसके बारे में। तो बेसिकली क्या होता है, Pencil Tool भी एक तरह का जो है सो ब्रश है और ये Paint Brush Tool की तरह ही वर्क करता है। पेंसिल जो है कोई भी लाइन को क्रिएट करना, देखिए इस टाइप से लाइन को क्रिएट करता है कोई भी चीज़ को। इसमें भी अगर हम जो है वी प्रेस करते हैं तो ये देखिए लाइन है और इसको जो है एक पेंसिल की तरह यूज कर सकते हैं। कोई भी शेप को क्रिएट करने में आपको जो है अगर पेन नहीं चलाने आता तो आप जो है पेंसिल से भी आप जो है इसको क्रिएट कर सकते हैं। इसमें देखिए एक चीज़ और है, यहाँ पे प्रेस सेंसिटिव नहीं चलेगा पेंसिल टूल में। बस Pencil Tool आप लीजिए, इसके बाद यहाँ से लाइन आपको मिल जाएगा जिस टाइप का भी लाइन बनाना चाहते हैं देखिए। और उसके बाद यहाँ पे आपको अलग टाइप का लाइन मिल जाता है, कुछ इस टाइप का। तो ये एक लाइन है। तो Pencil Tool बहुत ही कम यूज होता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ था तो मैं सोचा आपको ये चीज़ जो है बता दूं, आपके पास ये नॉलेज होना चाहिए कि पेन, Pencil Tool कैसे वर्क करता है। तो ये था दोस्तों ये चार्ट जो टूल यहाँ पे दिया हुआ है, 3D Rotation Tool, 3D transform tool, Paint Brush Tool और Pencil Tool का यूज। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए थैंक यू।